हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक तु माई चनल, आज की जो वीडियो है, इसमें मैं आपको स्पीड ब्रेकर में किस तरह से में ड्राइव करना चीए, डाउन शिफ्ट किस तरह से करना चीए, उसके बारे में वीडियो करूंगा मैं, स्पीड ब्रेकर में कंट्रोल करना थोड़ को फिर्च घीर लगा या मैंने क्लुच प्रेस करके देखियमी कार पीछे आ गई और यह क्लच को रिलीज करूंगा मैं दीरे से ओव आप इस प्रेस करूँगा जैसे इस प्रेट ब्रेकर पे चढ़ेगी फिर क्लच रिलीस किया फिर से प्रेस कर दिया मैंने क्योंकि दो स्पीड ब्रेकर एक साथ थे तो इस जगह में क्या करेंगे हम फ्रेंट्स जब हम क्लच प्रेस करेंगे जासे स्पीड ब्रेकर में पहुंचने वाले होंगे सबसे पहले तो कार को हम थोड़ी सी slow down करेंगे slow down करने का रीजन यह है ताकि आपकी कार जर्ग नहीं करें या बंप नहीं करें अराम से speed breaker को cross कर ले इसके लिए हमें क्या करना होता है कार को पहले slow down करना होता है अभी देखिए आगे speed breaker एक और आ रहे है अभी मैं accelerator को release कर लिया हूँ थोड़ी दूर से ही ब्रेक हलकी से अपलाई की ताकि slow down हो कार फर्स यर लगाया ठर्ट गियर से clutch प्रेस करके यह देखिए जैसे ही cross की speed breaker फिर मैंने accelerator को हलकी से प्रेस करके clutch को release कर दी है इसी तरह से हम जितने भी speed breaker है फ्रेंट्स वैसे ही cross करते हैं आगे बहुत सारे speed breaker आने वाले हैं इन फैक्ट दो तीन भी आने वाले हैं अभी मैं एक एक करके जो है वो cross कर रहा हूं और यहां देखिए बहुत उचा speed breaker तो और slow करना होगा और मेरी कार होंडा सिटी है लो एक ड्राउंड क्लिरेंस यह देखिए मैं थोड़ी सी तिडशी करूंगा फर्स गियर अपलाई किया मैंने क्लच को रिलीस किया जैसे क्रॉस की कार मेरी फिर क्लच को रिलीस करके कार को आगे बढ़ा लिया है मैंने तो इसमें क्या करते हैं जैसे हम कार को आगे बढ़ाते हैं हमें इस चीश का ध्यान रखना होता है कि हम क्लच को जब रिलीस कर रहे हैं जैसे हलकी सी पिक अप आती हलकी सी टेडी तेटशी की क्योंकि बड़ा स्पीड ब्रेकर है क्लच रिलीस करके वापीश प्रेस किया फिर रिलीस कर दी है जब तक कार मेरी स्लोली मुव नहीं हो जाती अभी signal है यहाँ पे तो car को slow down, stop कर दी है ओ मैं first gear से car को मैं release करके, neutral करके clutch को release कर दूंगा तो आगे जैसे ही signal green होगा, फिर हम car को आगे बढ़ाएंगे आगे और speed breaker आएंगे जैसे मैंने आपको कहा, यहाँ ढो या 3 एक साथ speed breaker है इनफेक्ट एक एक ऐसी जगह है जहां चार या पांच-पांच एक साथ है तो क्लच का मुव्मेंट बहुत जरूरी होता है क्योंकि आप कार को हलकी सी पिकप दे रहे हैं फिर स्टॉप करके या स्लो कर ले रहे हैं कार को इस तरह से अपने क्लच का यूज लेना है कार को अग चैंज प्रणी कर दो निकला तो मैंने क्लच को रिलीज किया और जबत कर आगे बड़ी पीछे वाला वी जब तक आप पीछे वाला जो रियर वियर यह पिछे वाला स्पीड ब्रेकर तक जब तक पहुंसता है तब फिर हमें क्लच को फिर से प्रेस करना है ताकि आपकी कार कंट्रोल में रहे और स्मूदली निकल जाए अगर आप नहीं प्रेस करेंगे तो पीछे जो है उचलने लगेगी मतलब जंप से निकलेगी कार आगे वाला बड़े राम से आपने निकाल लेकिन पीछे वाला अगर एकदम से निकालेंगे आप क्लच प्रेस नहीं करेंगे तो जटके से निकलेगी और जो पीछे बैठे होंगे वो जंप हो जाएंगे मतलब क्या सकते हैं कि उचल कार पीछे से ऐसे जंप करेंगी अभी देखें फिफ्टी की स्पीड है मैं थोड़ी स्लोडाउन किया हूँ फर्स लियर लगाऊंगा फॉर्थ से यह देखें क्लच प्रेस किया फूर्स यड लगाया कार को थोड़ा slow down कर लेना होता है आगे चल के दिखाता हूं मैं किस तरह से करूंगा अभी यह देखिए अभी मेरी 4th year में कार थोड़ी सी speed achieve कर लेते हैं खाली road है यहाँ पर मैं 60 तक की speed ले सकता हूं speed limit है यहाँ आगे अब 60 आपने तो आप कांटिन्यू इस एक्सिलेटर प्रेस कर सकते हैं इस सब्सक्राइब करने से क्या होता है यह माईलेज अची रहती है तो यह ता टिप फ्रेंट्स यह चला सकते हैं कभी आप जो बोपेन स्पेस में ड्राइब कर रहे हैं आगे देके speed brake कराने लगा मैं एक्सिल सब्सक्राइब करने लगाया फिर क्लच को रिलीस किया फिर से प्रेस किया ताकि मेरा पीछे वाला वील्स निकल जाए तो फ्रेंट्स डाउन शिफ्ट जडूरी है जब भी हम स्पीड ब्रेकर पर चीव करने वाले होते हैं क्योंकि अगर आप फूर्थ या फिफ्द गियर में हैं स्पीड ब्रेकर क्रॉस करेंगे तो बहुत जड़के में कौर्स होगी कार Fr Dat नीचे वाली जो कर का नीचे का हुड लोकेशन है और हैं नजीचे का हुड बंपर भी हिटbl हो सकते हैं अगर आप बहु जबहाँ स्पीड में होते हैं किसी भी speed breaker में तो, so speed breaker का नाम ही इसलिए speed breaker ता कि आपकी speed को brake कर सके, अभी देखिए आगे speed breaker आया, मैंने halki सी brake अपलाई की, second gear, third gear में थी कार मेरी clutch प्रेस किया, first gear लगाया, ये देखिए, first gear में clutch release किया, फिर से प्रेस किया, ता कि मेरी car move हो गई, कि अब मुव होते ही मैंने clutch को लेक्र रिलीज कर दिया है तो दो बार रेमकी clutch प्रेस इसल्ये करें आई था कि front wheel निकल जाए 오른 विल निकलते ही आगे वाला विल जैसे यह आपका निकल जायेगा फिर आप क्या है कि फिर से प्रेस कर लेंगे तो पीछे वाला वी बड़े अराम से यह देखिए फिर हल्की सी प्रेस किया ताकि मेरे कार में मुवमेंटम आए यह देखिया तीन स्पीड ब्रेकर था तीनों को मैंने इस तरह से क्रॉस किया हल्का सक लिलीस किया क्लच को फिर दीरे से प्रेस किया मतलब हल जब बायडिंग पॉइंट पे पहुचा मेरा कछ फिर मैंने जैसे मूवमेंट हो गई फ्रन्ट विल निकल गया बाइटिंग पॉइंट तर था क्लच फिर पूरा प्रेस किया थाकि कंट्रोल मेरे को अ पर 2 मेरी से पीशे लफ निखा फिर मेरे को मालब कि अ बच्छ कम कर आथ वैसे मैंनेЭто कि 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 अ कि अटि कि सुब़ आ यहां यह जो कि अभी मैं उपра क्रॉस करूं गार्ब ने किया फिर क्णफ को रिलीस किया फिर से आगे अपनी कार को बढ़ा लिया आप्नि क्लाश् का मूव्मेंट देखा होका फ्रेंड किस तरहसे मैं क्लाश्का मूव便् लिया ताकि में कार जो है स्पीड बेस्थिक कर सके तो ये बहुत जरूरी ह होता यहां पर jak Bay सब्सक्राइब विदिन 500 आधा किलोमेटर भी नहीं है स्पीड बेकर मिल रहे हैं अभी तक जित्ती भी पीछे से आया हूं हर जगा मुझे तो से स्पीड़ायों की मिला है 10 claim मिला दा किलोमेटर के एंदर ही भीजवेश में इक स्पीड ब्रेकर आरहा है अभी देखके फिर से 2 तीन स्पीड ब्रेकर है यह मैंने ब्रेक अप्लाई कि Tut यह लगाया क्लच को रिलीज किया फिर से प्रेस किया फिर रिलीज किया फिर से प्रेस किया इस तरह से हम कंट्रोल करते हैं अपनी कार को जब भी हम स्पीड ब्रेकर में होते हैं क्लच रिलीज करते हैं फिर प्रेस करते हैं इसी तरह से कंट्रोल करते हैं अपनी कार फ्रेंट करनी होती है या slow down करनी होती है हमें जब speed breaker में हम पहुंच रहे होती है और किस तरह से control करते हैं I hope ये वीडियो में आपको speed breaker के वारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आई है फ्रेंड्स लाइक करें कमेंट में कुछ कहना चाहते हैं कमेंट करें और चैनल अब तक आपने subscribe नहीं किया फ्रेंड्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें थैंक यू फ्रेंड्स गुड़ डे ड्राइफ सेफली एंड टेक कियर